गाइस असलालेकूम कैसे हैं आप लोग विलकम टू माई यूटूब चैनल आज हम लोग पंजाबी दाल बनाएंगे इससे पहाडी दाल भी कहते हैं मोटी दाल भी कहते हैं दाल को बनाने के लिए साथ तरह की साबित दाल का इस्तमाल किया जाता है राजमा एक कटोरी, रमास एक कटोरी, काला चना एक कटोरी, काबली चना एक कटोरी, मूं एक कटोरी, उरद एक कटोरी और सफेद मटर एक कटोरी लेंगे उसे मिक्स करदाएं सातो डालों को एक जखे मिलाकर एक जिब्बे में लख से रख देते हैं एक कटोरी मिक्स डाल लेंगे और उसे 3-4 घंडे भिगाएंगे और फिर उसे नमक डाल कर उबा लेंगे एक फुल सीटी पे 3-4 कम सीटी पे ठंडा हो जाए तो उसे निकाल कर देख लेंगे कि डाल गल गई है। ऐने सारे मसाले के लिए रख लिए हैं, हम इस्तिफाइब आपको डालेंगे और बताइंगे, डो मीडियम साइस का टमाटर, दो मीडियम साइस के प्यास काटके साइड में रख लेंगे, आप कड़ाई गरम करेंगे, उसमें दिर चंपर डालेंगे, तेल जब गरम हो तो उसमें अद्रक लश्णका दो चम्मच पेस्ट टाल कर मिलाएंगे फिर आधी उसमें पानी डाल देंगे तोड़ी देर चलाएंगे अब ऊसमें एक चम्मच लाल मिर्च एक आधी चम्मच हल्डी एक चम्मच धनियाँ डालकर उसे मसाले को भूनेंगे जब मसाला थोड़ा सा भून जाएगा तो इसमें टमाटर डाल देंगे टमाटर डालने के बार थोड़ी देर ढखके पकाएंगे अब इसमें डाल कर चलाएंगे फिर उसमें अपने जरूरत के मताबिक पानी डाल देंगे अब इसमें गरम मसाला एक चम्मच डालेंगे एक चम्मच कसूरी मेथी डालेंगे आधा चम्मच चाट मसाला डालेंगे अब दाल बनकर तयार हो गई है गैस बन कर देंगे इसमें इसमें एक चम्मच करीब चना मसाला डालेंगे अब इसमें एक चम्मच नमक डालेंगे दो और चला देंगे अब इसमें करीब दो चम्मच मक्खन डाल कर गैस को बन कर देंगे अगर आपके पास पनीर हो तो उपर से घिसकर डाल दीजेगा अब हमारी दाल बन कर तयार हो गई है